चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं इंग्लिश ग्रामर में active voice and passive voice. Active voice passive voice क्या होते हैं उसके पहले हमें पता होना चाहिए कि सेंटेंस का फॉर्मेट क्या होता है। पहले चलिए हम सेंटेंस के फॉर्मेट को देखते हैं। जैसे Mohan writes a letter, Mohan एक पत्र लिखता है, तो किसी भी सेंटेंस में एक सब्जेक्ट होता है, एक वर्ब होता है, दूसरा Object होता है। तो यदि किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट को प्रधानता दी जा रही है, मतलब सब्जेक्ट पर फोकस किया जा रहा है, तो ऐसे सेंटेंस को Active voice का सेंटेंस कहते हैं। जैसे टेंस के सेंटेंस हो गए, मोडल्स के सेंटेंस हो गए, लेट के सेंटेंस हो गए, इम्परेटिव सेंटेंस, इन्फिनिटिव के जो सेंटेंस होते हैं जो सिंपली तौर पर मौजूद होते हैं, उनको हम Active voice का सेंटेंस कहते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसे सेंटेंस में सब्जेक्ट मेन होता है, सब्जेक्ट पर फोकस किया जाता है। तो यदि किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट पर फोकस किया जाएगा तो वह सेंटेंस हमारा Active voice का सेंटेंस होगा। तो इसी सेंटेंस को हम इस तरीके से राइट कर सकते हैं, letter is written by Mohan, एक पत्र मोहन के द्वारा लिखा जाता है। तो इस सेंटेंस में इस सेंटेंस में दोनों सेंटेंस का जो अर्थ है सेम है। एक मोहन एक पत्र लिखता है, एक पत्र मोहन के द्वारा लिखा जाता है, दोनों का मीनिंग सेम है, बस कहने का अंदाज अलग है। इस वाले सेंटेंस में मोहन को प्रमुख माना गया है और इस वाले सेंटेंस में पत्र को प्रमुख माना गया है। तो यदि किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट को मेन फोकस किया जाता है तो उसको Active voice का सेंटेंस बोलते हैं। यदि किसी सेंटेंस में Object को मेन माना जाता है तो ऐसे सेंटेंस को passive voice का सेंटेंस कहते हैं। लेकिन किसी भी सेंटेंस का Active voice से passive voice चेंज करते समय उसके कुछ नियम से होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं, उसको हमें फॉलो करना होता है। चलिए कुछ बेसिक नियम को, चीज़ों को देखते हैं कि हम कैसे चेंज करते हैं। देखिए, Active voice का सेंटेंस में हम Object मौजूद होना चाहिए passive voice बनाने के लिए। तो passive voice बनाने के लिए पहले Object को पहले ला ले ला देते हैं, उसके बाद टेंस के अकॉर्डिंग हमारा कौन सा टेंस है, प्रेजेंट का है, पास्ट का है या फ्यूचर का है, उसके अकॉर्डिंग हम हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करेंगे। उसके बाद passive voice में हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। Passive voice के सेंटेंस की यही सबसे बड़ी खासियत होती है कि उसमें हमेशा वर्ब का, मेन वर्ब का जो एक्शन वाला वर्ब रहेगा उसका थर्ड फॉर्म और Object को हमेशा बाई लगाकर, सब्जेक्ट को हमेशा Object में जब ले जाएंगे तो उसको हमेशा बाई लगाकर राइट करते हैं।
देखिए इसी सेंटेंस का मोहन एक पत्र लिखता है, एक पत्र मोहन के द्वारा लिखा जाता है, लेकिन हमें passive voice बनाए हैं तो Object को पहले ला दिए हैं और Object के अनुसार ही हर टेंस का अपना हेल्पिंग वर्ब होता है। कुछ टेंस का मैं आपको बता दे रहा हूँ। प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में इज एम आर का प्रयोग होता है। प्रेजेंट continuous tense में इज एम आर के साथ बीइंग लगा देते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हैज बीन या have been लगा देते हैं। पास्ट इंडिफिनिट टेंस में was were, past continuous tense में वाज वर के साथ बीइंग लगा देंगे। पास्ट परफेक्ट टेंस में हैड बीन यूज कर देते हैं और फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस में will be, future perfect tense में will have been का। कहने का मीन्स ये है कि इज एम आर का जब प्रयोग करेंगे तो सब्जेक्ट Object को देखते हुए। उसके बाद इंपरेटिव सेंटेंस का, लेट का, इन्फिनिटिव का, उनका हम मोडल्स का, उनका हम अलग से वीडियो में देखेंगे। पहले यहाँ पर केवल हम Active voice passive voice के कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि Active voice से passive voice कैसे बदला जाता है। अब देखिए यदि passive voice में चेंज कर रहे हैं तो एक Object होना बहुत ज़रूरी होता है। तो Object को पहले ला दिए और ये हमारा जो सेंटेंस है प्रेजेंट इंडिफिनिट का है। क्यों? क्योंकि इसमें मेन वर्ब में यस या यस लगा हुआ है। तो Object को पहले ला दिए, ये हमारा Object सिमिलर है और सिमिलर के साथ हम जानते हैं कि इज एम आर का प्रयोग करना है, क्योंकि Active voice में do does प्रयोग होता है प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में, लेकिन passive voice में इज एम आर यूज करना है। ये हमारा सिमिलर है इसलिए इज लगाएंगे। ये तो टेंस से क्लियर हो गया। उसके बाद जो मेन वर्ब है राइट है, लेकिन passive voice में हमेशा मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म राइट करेंगे। यहाँ पर टेंस के according helping verb is am are का प्रयोग कर दिए। उसके बाद मेन वर्ब राइट्स है, यहाँ पर कौन सा फॉर्म है, सेकेंड है, फर्स्ट है, उससे हमसे मतलब नहीं है। हमें हमेशा यूज करना होगा passive voice में वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो राइट का थर्ड फॉर्म क्या होगा, रिटर्न। और जो हमारा सब्जेक्ट होगा passive voice में Object बनाएंगे, लेकिन बाई के साथ, जो बाई का हिंदी मीन्स होता है द्वारा, के द्वारा। तो यहाँ पर हम सब्जेक्ट को लास्ट में लाएंगे बाई मोहन। तो इस सेंटेंस में इस सेंटेंस में डिफरेंस क्या हुआ, एक पत्र मोहन के मोहन मोहन एक पत्र लिखता है, इसमें एक पत्र मोहन के द्वारा लिखा जाता है। तो इस सेंटेंस में फोकस किस पे को मेन माना दिया गया है, और लेटर को, इसलिए हमारा passive voice का सेंटेंस हो गया। चलिए दूसरे एग्जाम्पल को देखते हैं। You have done this work, तुमने यह कार्य कर लिया है या आपने इस कार्य को कर चुके हो, दोनों का मीनिंग सेम है, चाहे आप ऐसे बोलिए चाहे ऐसे बोलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए कार्य करने का प्रभाव किस पर है, दिस वर्क पर है। दिस वर्क हमारा Object है तो Object को पहले लाएंगे, लेकिन हमारा ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। और अभी मैंने आपको क्या बताया, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में Active voice के सेंटेंस में हैज या हैव का प्रयोग करते हैं, लेकिन passive voice में हैज बीन या फिर have been का प्रयोग करते हैं अकॉर्डिंग टू Object. यहाँ पर हमारा Object है this work, एक कार्य की बात हो रही है। यहाँ पर यदि these works होता तो एक से ज़्यादा की बात हो रही है होती, तो यहाँ पर this work है सिंगुलर है, इसलिए उसके साथ क्या लगा देंगे, हैज बीन। उसके बाद यहाँ पर खुद ये थर्ड फॉर्म है, उसको वैसे का वैसे राइट कर देंगे, और जो हमारा सब्जेक्ट है उसको बाई लगा कर राइट कर देंगे। यहाँ पर हमारा यू है, यू को बाई लगा कर राइट कर दिए। लेकिन यदि हम सब्जेक्ट से Object बनाते हैं तो उसका कुछ नियम से होता है। आई मी में चेंज हो जाता है, बी अस में, यू यू ही, मतलब यू एक ऐसा प्रोनाउन है जो चेंज नहीं होता, चाहे वो सब्जेक्ट में आए चाहे Object में आए, वैसे का वैसे रहता। यू का यू रहेगा, ही का हिम हो जाएगा, सी का हर हो जाएगा, दे का देम हो जाएगा, इट का इट। यदि नाउन रहेगा तो नाउन को वैसे का वैसे लिखेंगे, केवल चेंज होगा ओनली प्रोनाउन। वो भी प्रोनाउन में हमारा जो यू है, यू चाहे सब्जेक्ट में हो चाहे Object में हो, उसको वैसे का वैसे राइट करते हैं। और किसी का नेम नाउन होता है और नाउन को वैसे का वैसे लिख देंगे। अब देखिए किस फॉर्मेट से हमारा चेंज होता है, अब हम फार्मूले के द्वारा देखते हैं। जो हमारा Active voice का सेंटेंस होता है उसमें एक सब्जेक्ट होता है, एक वर्ब होता है और एक Object होता है, दूसरा अदर वर्ड्स। इनके थोड़े थोड़े डिफिनीशन को मैं बता दे रहा हूँ। किसी सेंटेंस में जिसके बारे में बात होती है वो हमारा सब्जेक्ट होता है, और जो कार्य किया जाता है उसको वर्ब बोलते हैं, और जिस पर सब्जेक्ट के द्वारा किए गए कार्य अवस्था का प्रभाव पड़ता है उसको Object बोलते हैं, और अदर वर्ड्स भी होते हैं तो राइट कर देते हैं, दूसरे सब नहीं होते तो नहीं राइट करते हैं। लेकिन जब हम passive voice बनाएंगे तो passive voice बनाते समय Object को पहले लाएंगे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे टेंस के अकॉर्डिंग, मोडल्स के अकॉर्डिंग या फिर इंपरेटिव सेंटेंस के अकॉर्डिंग। लेकिन उसके बाद हमारा जो मेन वर्ब होगा उसका थर्ड फॉर्म राइट करेंगे हमेशा passive voice में, और डैश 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 मतलब अदर वर्ड्स जो आएंगे यहाँ पर उसको राइट कर देंगे। उसके बाद जो हमारा Active voice में सब्जेक्ट होगा उसको हमेशा Object बना देंगे passive voice में, लेकिन बाय लगाकर राइट कर देंगे, बाय सब्जेक्ट। यदि नाउन रहेगा वैसे का वैसे राइट कर देंगे, लेकिन यदि प्रोनाउन रहेगा तो प्रोनाउन जब Object में जाएगा तो उसका ऑब्जेक्टिव केस राइट करेंगे। चलिए यहाँ पर एग्जाम्पल के माध्यम से और देखते हैं। He sings a song with his brothers. He sings, वह गाता एक गाना, विद his brother, अपने भाई के साथ। अब देखिए इस सेंटेंस को हम समझते हैं कि कौन सा टेंस में है, कैसे हम इसको passive voice बनाएंगे। अब देखिए गाने का वह गाना गा रहा है, गाने का प्रभाव किस पर है, सॉन्ग पर, और किसके साथ गा रहा है, विद his brother, अपने भाई के साथ। अब देखिए हम पैसिव, ये तो Active voice का है क्योंकि इसमें सब्जेक्ट कौन है, वह सब्जेक्ट मेन है, तो जिस सेंटेंस में सब्जेक्ट मेन होता है उसको कौन सा सेंटेंस बोलते हैं? Active voice का। हमें बनाना है passive voice. तो passive voice बनाने के लिए Object को पहले लाते हैं। Object अ सॉन्ग है क्योंकि गाने का प्रभाव इस पर हुआ, अ सॉन्ग को पहले ला दिए। और ये हमारा है प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस, और प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में इज एम आर का प्रयोग करते हैं। और आपको हम सारे हेल्पिंग वर्ब राइट करा दें, अभी वैसे ही केवल आपको यहाँ पर डेफिनेशन बता रहे हैं। इज एम आर को राइट कर देंगे, ये हमारा सिंगुलर है तो सिंगुलर के साथ इज का प्रयोग करेंगे। सिंग का थर्ड फॉर्म होता है संग, और जो एक्सेस पार्ट है विद हिज ब्रदर्स, अपने भाई के साथ इस डेट डैश वाले पार्ट में वर्ब का थर्ड फॉर्म राइट कर दिए। हेल्पिंग वर्ब टेंस के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा। इज एम आर यहाँ पर हमारा सिंगुलर इसलिए इज, उसके बाद जो हमारा सब्जेक्ट होगा passive voice में उसको Object बना देते हैं, लेकिन बाय लगाकर। ही का ही नहीं राइट करेंगे क्योंकि ही राइट कर देंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ ही सब्जेक्ट में मौजूद है, यहाँ Object में जा रहा है तो उसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म राइट करेंगे। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। और आने वाले वीडियो में हम इसको डिटेल में आपको बताएंगे। अभी तो यहाँ पे केवल एक्टिव और passive voice क्या होते हैं उनके मैंने डेफिनेशन को बताया है।